Hello investors, welcome to another video of Bazaar Bulls Eye. I hope आप सब अच्छा कर रहे हैं। थैंक यू सो मच, आपने हमारे सारे वीडियोस को इतना प्यार दिया। इसी तरह आप हमारे सब वीडियोस को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और अपने इन्वेस्टर फ्रेंड्स को हमारे सारे वीडियो शेयर करिए। और प्लीज़ आप हमारे वीडियोस शुरुआत से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले we are again proud to be associated with Angel One which is Angel Broking. मेरे किसी भी इन्वेस्टर फ्रेंड को अगर एक Demat account ओपन करना है तो मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, वहाँ पर आप जाकर वहाँ से अपना एक डीमैट अपने लिए एक Demat account ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब चल, चलते हैं इस न्यू कंपनी के बारे में थोड़ा डिस्कशन करते हैं। ये कंपनी का नाम है Maithan Alloys Ltd. काफ़ी बढ़िया, काफ़ी शानदार कंपनी है। ये वीडियो एक काफ़ी शॉर्ट वीडियो होने वाला है, तो चलिए अब थोड़ा इस कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर थोड़ा ध्यान देते हैं। ये लगभग 2800 करोड़ की company, R O C R O काफ़ी शानदार है और इसका करंट मार्केट प्राइस जो है वो नाइन सेवेंटी वन रुपीज़ पे है। और अभी इसके अगर हम सेल्स फिगर देखें तो लास्ट चार क्वार्टर से इसकी जो सेल्स है वो 409 करोड़ से 566 करोड़ होगी, तो काफ़ी हर क्वार्टर में इसकी सेल बढ़ी है डिस्पाइट ऑफ कोविड। और नेट प्रॉफिट आप देखें तो नेट प्रॉफिट भी इस क्वार्टर का काफ़ी शानदार था। और ईपीएस अगर आप देखें तो यहाँ पे ईपीएस का अगर आप फिगर देखें तो काफ़ी शानदार ईपीएस है और लास्ट दो क्वार्टर से इसकी ईपीएस काफ़ी शानदार आ रही है। तो आने वाले क्वार्टर की एक्सपेक्टेशन जो है ईपीएस की वो भी अच्छी है, तो उसके रिजल्ट्स भी उतने ही एक्सपेक्टेड है मुझे। अगर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखें तो अगर इसकी प्रमोटर होल्डिंग देखें तो काफ़ी इंटैक्ट है इसकी प्रमोटर होल्डिंग। एफ I I ने थोड़ी यहाँ पे स्टेक बढ़ाई है और यहाँ पे थोड़ी सी इसकी स्टेक अच्छी है एफ I और डी एस की स्टेक, और पब्लिक की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है। और इसकी बैलेंस शीट अगर हम देखें तो पिछले चार सालों से इसका शेयर कैपिटल सेम है और रिजर्व इसके अगर आप देखें तो रिजर्व कंटिन्यूस इसके बढ़ रहे हैं और बॉरोइंग बॉरोइंग्स इसके ना के बराबर है। तो इसका जो प्राइस टू रेशियो है वो भी नौ के नाइन पॉइंट टू के करीब है, जो काफ़ी अच्छा और काफ़ी अंडर वैल्यूड है और काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे अभी ये कंपनी अवेलेबल है। तो चलते हैं इस कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में, कंपनी क्या बनाती है और क्या करती है। ये कंपनी जो है बेसिकली तीन प्रोडक्ट बनाती है, ferro I am sorry ferro manganese, ferro silicon and silicon manganese. अगर आप देखें तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पढ़ेंगे ferro alloys and steel strength जो ये बनाते हैं, जो फेरो बनाते हैं उससे स्टील की स्ट्रेंथ जो स्टील जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको ये मटेरियल वो सप्लाई करते हैं। बेसिकली ये मटेरियल जो है एक ये रॉ मटेरियल है, जो भी स्टील बनता है इंडिया में जितने भी स्टील मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको ये मटेरियल, ये रॉ मटेरियल उनको लगता है सो that वो अपनी स्टील की मैन्युफैक्चरिंग में ये वो मटेरियल यूज़ करें। तो बेसिकली ये फेरो एलॉय जो बनता है ये ये जो स्टील की वो स्ट्रेंथ को एनहांस करता है, durability, anti corrosion and anti stain properties and act as deoxidant for steel manufacturing. तो ये देखिए ये ये तीनों मटेरियल जो है वो स्टील मैन्युफैक्चरिंग में यूज होते हैं। ये और फेरो मैंगनीज जो है वो एक जो स्टील प्रोडक्ट्स में where silicon content need to be controlled at lower level, जो सिलिकॉन के कंटेंट होते हैं जब जब वो स्टील मैन्युफैक्चरिंग होती है तो उसको लोअर लेवल पे जो है उसको कंट्रोल करने के लिए फेरो मैंगनीज का ये ये यूज होता है। ये basically alloy of ये एक एलॉय है जो आयरन और मैग्नीज से बनता है। और ये फेरोसिलिकॉन जो है ये एक एंटीऑक्सीडेंट जो ये बेसिकली अगर आप, अगर इसको आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ये, ये आयरन, आयरन और, और सिलिकॉन का जो कॉम्बिनेशन है उससे बनता है ये। और ये सिलिकॉन एक्ट्स, ये जो सिलिकॉन है ferrosilicon, it acts as steel oxidant use primarily in special steels and in small quantities in mild steel. तो ये, ये बेसिकली ये स्मॉल क्वांटिटी में और जो, जो, जो छोटी छोटी क्वांटिटी में जो स्टील बनता है और जो माइल्ड स्टील होता है ये उसमें यूज होता है। और सिलिकॉन मैग्नीज ये सबसे ज़्यादा, ये सबसे ज़्यादा ये, ये जो स्टील मैन्युफैक्चरर्स हैं पूरे इंडिया में ये और, और, और पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा उनको ये वाला स्टील जो है, ये सिलिकॉन मैग्नीज जो है, ये, ये, ये वाला रॉ मटेरियल यूज होता है। And which is a combination of alloy and alloy of silicon and manganese, cost effective blend of silicon and manganese. ये क्योंकि ये काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है इसलिए consumed in all steel products, used in higher quantities in two hundred, uh, 200 series steel, stainless steel, alloy steel और मैंगनीज स्टील। तो ये, ये बेसिकली सबसे ज़्यादा यूज होता है। और इसके बाद अगर हम देखें तो माइथन को जो एज कैसे मिलता है, because Maithan जो है इंडिया का सबसे बड़ा, आ, इंडिया का लार्जेस्ट एलॉय प्रोड्यूसर है और एक्सपोर्टर है। और जो 20 साल का इनका एक्सपीरियंस है, इनके जो नीश, जो इनकी प्रोडक्ट्स वो काफ़ी नीश है और इनकी बैलेंस शीट भी काफ़ी बढ़िया है। और इसके बाद में इनका जो अगर आप रिटर्न देखें तो इनका ये रेवेन्यू ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छी है, एबिटा भी काफ़ी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी देखिए काफ़ी बड़ा है यहाँ पे, और इनका नेट कैश फ्लो भी काफ़ी अच्छा है। और अगर इस कंपनी के हम थोड़े क्लाइंट के बारे में डिस्कशन करें तो इंडिया में जितने भी बड़े स्टील के मैन्युफैक्चरर्स हैं जैसे कि जे एस डब्ल्यू और इस, इनका Hyundai steel, POSCO, Tata steel, China steel, जो जितने भी इंडिया में जो, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको ये अपने प्रोडक्ट सप्लाई करती है। तो ये थोड़ा हमें यहाँ पे ध्यान देना चाहिए कि क्योंकि 75% इनके रिपीट क्लाइंट्स हैं जो, जो लगभग, और यहाँ पे देखिए steel authority of India limited और जीएसएल के साथ इनका 10 साल से जो है वो रिलेशनशिप है। काफ़ी बढ़िया नंबर, काफ़ी बढ़िया एक एक्सपीरियंस है जो स्टील सेक्टर को इनको केटर करने के लिए। और अगर आप यहाँ पे देखें तो 75% इनके रिपीट क्लाइंट्स हैं, जिसमें से अगर आप थोड़ा यहाँ पे देखें तो shift of focus from stable Europe to growing Asia. तो ये एक, ये कॉन्सेप्ट है, ये एक, एक मुहिम कह सकते हैं जो एक ग्रोइंग एशिया में जो है, ये ग्रोइंग एशिया में ये जितने भी स्टील मैन्युफैक्चरिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई है, जिससे इनडायरेक्ट जो बेनिफिट है वो ये माइथन अलॉय जो जैसी कंपनीज है इनको मिलता है। क्योंकि स्टील मैन्युफैक्चरिंग जैसे स्टील की जब मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी तो इनडायरेक्ट जो उसका रॉ मटेरियल होता है, जो इनडायरेक्ट सपोर्ट है, जो इनडायरेक्ट प्रॉफिट है, वो माइथन अलॉय जैसी कंपनीज को भी काफ़ी मिलेगा। और माइथन अलॉय बहुत बढ़िया कंपनी है, इसके लिए हमने ये कंपनी को चुना और इस कंपनी के ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं। और इसका अगर आप देखें तो 100% of domestic clients are associated with the company for over 7 years. तो 7 साल से इसके 100% जो है वो क्लाइंट है। और long term relationship with clients of offer competitive advantage, तो ये इनका ये भी एक, ये भी एक बेनिफिट है। दो इसका एक, इसका एक और ये बेनिफिट है, low concentration risk in export market with presence in over 35 कंट्रीज, तो 35 कंट्रीज में इनकी प्रेजेंस है, तो काफ़ी बड़ा नंबर, ये, ये भी काफ़ी बड़ा नंबर है। और यहाँ पे अगर आपको पढ़ना होगा तो JSL और उषा मार्टिन जो है इनको इन, इन, ये उनका आप कह सकते हैं कि उन्होंने एक फीडबैक दिया था, उसके बारे में अगर आपको पढ़ना है तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। तो इनका जो, जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है विशाखापट्टनम, कल्याणेश्वरी, बानीनाथ, ये, ये तीन जगह पे इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। जो जहाँ पे विशाखापट्टनम में अगर आप देखें तो फेरो मैग्नीज, फेरो मैग्नीज और सिलिकॉन मैग्नीज यहाँ पे बनता है, और कल्याणेश्वरी में फेरो मैग्नीज और सिलिकॉन मैग्नीज ये दोनों जगह पे ये सेम प्रोडक्ट बनते हैं, और यहाँ पे इनका फेरो सिलिकॉन बनता है ये। और इनका देखिए यहाँ पे सोर्सिंग देखिए, जो इनके सोर्सिंग है रॉ मटेरियल, और अगर आपको ये देखना है कि इनको बनाने के लिए रॉ मटेरियल क्या लगता है तो मैग्नीज और कोक और कोल, तो ये, ये सारे ये, ये सारे जो है ये मटेरियल इनको लगते हैं। तो और इनकी यूजर इंडस्ट्री भी आप देख सकते हैं, तो इनकी Steel Industry में सब यूज होते हैं, ठीक है। और इसके बाद में अगर हम देखें तो इनका ये, ये बेसिकली आप इनकी जो हेडलाइन है ये आप थोड़ा ध्यान से पढ़िए, Asian economies to drive the global steel demand. ये काफ़ी बड़ा एक, एक हेडलाइन है, because Asia की जो, एशिया में जितने भी जो कंट्रीज़ हैं उसके अंदर जितने भी स्टील के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो ग्लोबल जो स्टील की डिमांड है उसको केटर करने के लिए उसका जो स्कोप है वो काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी बड़ा है। इसीलिए अगर आपने देखा होगा तो स्टील सेक्टर की जितनी भी कंपनीज है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है रिसेंटली, because steel की डिमांड सडनली इंक्रीज हुई है। और उसके रीजन भी बहुत सारे हैं, because India में आप देखेंगे तो आपको ये भी, ये भी काफ़ी देखने मिलेगा। हाउसिंग में आप दे, देखेंगे तो गवर्नमेंट का काफ़ी सपोर्ट है कि इंफ्रा पे काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट का ध्यान है। तो ये सारे जो फैक्टर्स है जिसमें स्टील की ज़्यादा यूज़ होता है, तो उसके लिए जो रॉ मटेरियल लगता है स्टील से, तो वो ये माइथन अलॉय जैसी कंपनीज को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो इट केटर्स 75% जो एशिया जो है, जो एशिया जो है, Asia Oceanic and Middle East, ये जो है ये it caters 75% of the global steel demand. तो आप यहाँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ global steel demand 2022 forecast, तो इनका ये इनका फोरकास्ट है 2022 का। और Maithan alloy, Maithan alloy has already strong has a strong foothold in the growing Asian economies with no exposure to China. अभी तक इनका चाइना में कोई एक्सपोजर नहीं है, बट इनका ग्लोबल में, ग्लोबल में इनका काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है और काफ़ी अच्छा इनका बिजनेस चल रहा है। और अगर आप देखें तो एडवांटेज इंडिया, ये थोड़ा हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। तो एडवांटेज इंडिया का मतलब ये है कि Steel Industry का जो, जो इंडिया, जो इंडिया में अभी जो चल रहा है Steel Industry में, उसका क्या आपको ओवरऑल एक व्यू कैसा है वो, वो हम देखते हैं यहाँ पे थोड़ा। 100% FDI allowed in mining sector and exploration of metal and non metal ores under the automatic route. ये एक 100% FDI इसको अलाउड है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी इनको 2021 का जो बजट था उसमें पाँच लाख, साढ़े पाँच लाख करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर और ड्राइव डोमेस्टिक स्टील कंजम्पशन में भी यहाँ पे एक बेनिफिट मिला है। और यहाँ पे देखिए हाउसिंग फॉर ऑल जो एक जो एक गवर्नमेंट की स्कीम है to drive housing demand thereby benefit steel industry. तो Steel Industry को यहाँ पे जो बेनिफिट मिलेगा उससे माइथन अलॉय जैसी कंपनीज को भी मिलेगा। और एंटी डंपिंग ड्यूटी जो है वो भी स्टील, जो स्टील प्रोडक्ट्स है उसके ऊपर लग चुकी है, सो that जो भी स्टील बने, जो भी, जो भी कुछ हो वो इन हाउस जो इंडिया में बने, जो मेक इन इंडिया को काफी ज्यादा यहाँ पे फोकस दिया जा रहा है। India ranks fourth in globally terms of iron ore production, तो ये भी एक काफी अच्छा नंबर है। India has become the second largest steel production in C C Y twenty, तो ये भी एक, ये भी एक बहुत बड़ा नंबर है। और यहाँ पे आपको, यहाँ पे थोड़ा आपको ध्यान रखना चाहिए कि क्योंकि स्टील के, स्टील सेक्टर की जितनी भी कंपनीज है उसके ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देना चाहिए। Steel industry outlook to increase capacity to three hundred million ton by twenty thirty to drive demand of for ferro alloys, तो ये भी एक अच्छा नंबर है। और इंडिया जीडीपी जो, इंडिया जीडीपी का जो नंबर है फॉर, फॉर द ईयर 2022 वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद में अगर आप एडवांटेज देखें, जो माइथन को इससे क्या एडवांटेज होने वाला है, वो, वो उसका एडवांटेज ये है कि alloy producers to benefit from NSP. अगर आपको पढ़ा ये नेशनल स्टील जो एक, एक अगर आप इसका एक ना एक, एक स्कीम है, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये उसके गवर्नमेंट ने एक 2017 में एक, एक स्कीम लॉन्च की थी जिससे माइथन जैसी जो Steel Industry की जितनी भी जो कंपनीज है उसको, उसको जो है वो, वो एक डायरेक्ट बेनिफिट मिलेगा। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे जितने भी हैं, जैसे, जैसे माइथन अलॉय जैसी जो कंपनीज है, जब वो अपना, अपना प्रोडक्ट बनाएंगी तो उसमें क्या है, reduce dependence on steel imports and become self sufficient in steel production. ये increase domestic availability of washed washed coking coal as to reduce import dependency coking coal by two to fifty percent. तो ये यहाँ पे इस कंपनी का जो जितना भी अगर आप जो एडवांटेज देखें तो इनकी कैपेसिटी आप देखें 2016 से 2030 की इनकी कैपेसिटी देखें, सीएजीआर इनका बढ़ने वाला है, प्रोडक्शन जो है कैपेसिटी और प्रोडक्शन भी इनकी बढ़ने वाली है, पर कैपिटल भी इनका, इनका काफ़ी इंक्रीज होने वाला है। और इनका एडवांटेज ये है कि जो इनकी operating efficiency, better product mix और स्ट्रॉन्ग कस्टमर रिलेशनशिप जो है उसकी वजह से ये कंपनी को जो अगर आप देखें तो 2007 से ये कंपनी अभी तक जो है सी ए जो है सोलह के सी ए जी आर से कंपनी अभी तक ग्रो हुई है। और अगर इनका सेल्फ सस्टेनिंग जो बिजनेस मॉडल, ये भी एक काफ़ी शानदार चीज़ है। मतलब इनका एक जब कोई भी प्रोडक्ट बनता है तो उसका जो भी, जो भी स्लैग होता है, जो डिस्चार्ज ऑफ स्लैग होता है, तो अगर यहाँ पे देखें तो उससे, उससे जो इनका जो उनका एक रॉ मटेरियल है फेरो मैग्नीज जो स्लैग है वो वहाँ से बनता है। तो फिर उससे क्या होता है, उससे इनका एक उनका एक used as raw material for silicon silicon manganese. तो ये यहाँ पे इनका कैसा है, अगर कोई भी एक प्रोडक्ट बनाते हैं उससे जो स्लैग निकलता है, स्लैग से इनके दूसरे प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो बेसिकली एक इकोसिस्टम क्रिएटेड है, क्रिएटेड है इन, इस कंपनी में, जो इनका इसीलिए इनका सेल्फ सस्टेनिंग बिजनेस मॉडल है, बिकॉज इनको बाहर से जो एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल जो खरीदना पड़ता है वो उनको वो ना खरीदना पड़े, और इसके लिए उनको उनका काफ़ी कॉस्ट बेनिफिट इनको एक एडेड एडवांटेज की तरह पे इनको मिल जाता है। तो बेसिकली ये कंपनी जो है इस कंपनी को अगर हम थोड़ा और डिटेल में पढ़े तो ये ऐसा है कि इस कंपनी के जो तीन प्रोडक्ट्स हैं वो Steel Industry में काफ़ी अच्छे लेवल पे इसको इसको बेचा जाता है और इसकी डिपेंडेंसी जो है वो स्टील स्टील सेक्टर में काफ़ी अच्छी और इसके क्लाइंट्स बेसिकली इसके क्लाइंट्स वो काफ़ी शानदार है। क्लाइंट्स अच्छे होने बहुत ज़रूरी और इनके रिपीट कस्टमर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। तो ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुझे लगता है कि ये कंपनी काफ़ी शानदार कंपनी है और इसके चार्ट पैटर्न भी काफ़ी अच्छे हैं और इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी बहुत अच्छे हैं बिकॉज एक अगर आप देखें तो एक जीरो डेट कंपनी ही है क्योंकि इस कंपनी में हार्डली कुछ डेट है। कंपनी में इतनी इतनी रिजर्व्स है कि कंपनी कल चाहे अपना पूरा डेट खत्म कर सकती है और इस और इस कंपनी को प्लीज़ आप ध्यान दीजिएगा और स्टील सेक्टर पर भी अपनी आप नज़र रखिएगा। अब चलते हैं थोड़े TECHNICAL ANALYSIS के ऊपर थोड़ा डिस्कशन करते हैं। और अभी TECHNICAL ANALYSIS अगर अगर हम देखें तो यहाँ पे अप्रैल से लेके हायर हाई हायर लो का पैटर्न बनाते हुए यहाँ पे इस कंपनी ने थोड़ा सा रिट्रेसमेंट दिया है। बट यहाँ पे अगर आप देखें तो इसका जो टॉप है वो साढ़े बारह सौ का जो है वो टॉप इसने टच करके वो नौ सौ बारह के लेवल पे आके अभी आज ये कंपनी नाइन सेवेंटी वन के लेवल पे है। इसके यहाँ पे नीचे अगर आप देखें तो यहाँ पे अक्यूमुलेशन जो इसकी अक्यूमुलेशन जो चालू है उसमें वॉल्यूम देखिए आप, काफ़ी अच्छी अच्छी वॉल्यूम है। जैसे इंडिकेटर्स काफ़ी न्यूट्रल है, मतलब इसकी ये चार्ट अभी जो है वो अक्यूमुलेशन जोन में है। तो मेरे लिए अगर मुझे इस कंपनी को बाय करना होगा तो मैं इस कंपनी को इसी जोन में बाय करूंगा, या फिर मैं कोई सजेशन नहीं दे रहा हूं आपको, जस्ट एक जनरली आपको एडवाइस दे रहा हूं कि अगर मुझे कोई कंपनी को अगर बाय करना है, अगर वो अक्यूमुलेट कर रही है और मुझे लग रहा है कि आने वाले समय में ये कंपनी इतना रिट्रेसमेंट देने के बाद में अगर यहाँ से मुझे टेन थर्टी या ट्वेंटी थर्टी परसेंट का मुझे रिटर्न उसमें एक्सपेक्टेड है और कंपनी काफ़ी अच्छी है, कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छा है, तो मुझे लगता है कि मैं इस लेवल पे अगर अगर मैं बाय करूंगा या नहीं भी करूंगा तो मुझे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिकॉज ये कंपनी जो अभी जिस लेवल पे है वो अच्छे अच्छे लेवल पे खड़ी है और इसका फ्यूचर देखते हुए मुझे लगता है कि ये कंपनी एक एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है जिसे अपने हम अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, आपने हमारा वीडियो यहाँ तक देखा। इसी तरह आप हमारे सारे वीडियोस को देखते रहिए। Thank you so much.